दोस्तो प्रो कबड़ी लीग सीजन नाइन सीजन टू के हीरो यू मुम्बा सुक्रवार रात को अपने पीकेल सीजन नाइन मैच में तमिल यू मुम्बा वसे तमिल थाइलवाज में भीडेंगे सीजन 2 के हीरो यूमूमबा सुप्रवार रात को अपने PKL मैच में तमिल थालवाज से भीडेंगे वही थालवाज से ये मैच बेंकलरू में स्रिक कारंतवा स्टेडियम में खेला जाएगा सारे 7 वज़े से आप इस मैच को लाइब देख सकते हैं इसके बाद आज के इस मैच में यूमूमबा से तमिल थालवाज के खिलाब अपने पिछले गेम हारने के बाद पड़ते हो गिताव में परवेश कर रहे हैं जबकि उत्साही यूमूमबा यूमूमबा के खिलाब अपने पिछले मैच में सीजन की पहली जीत हासिल की तमिल थालिवाज दो सीजन में दो मैचों के बाद जीत नहीं पाएं उनके लिए इनफॉर्म यू मुबाग खिलाव जितना कठीन होगा स्टार रेडर पवन सरावत अनुपस्तिती में तमिल थालिवाज लाइन अपको पिछले गेम में हरियाना इस्टिलर्स के हाथो 22-27 से हार का सामना करना पड़ा था अपने अभ्यान को पट्री पर लाने के लिए थालिवाज को निश्चित रूप से एक बहुत जरूरी पुनादूर की जरूरत है हरियाना के खिलाफ यहाँ पे थालिवाज ट्रेडिंग विवाग पुरी तरह से लड़ खड़ाया वन जड़ारा सहरावत की गैड मुझूद्गी में वो संघर्स कर रहे हैं वहीं डिफिंडर हिमांसू और ओल्राउंडर विसुनात को वो एस्टिलर्स के काफी खिलाफ में अखेल रेडर के रूप में इस्तमाल किया गया है और वे केवल दो अंक लेने में सफल रहे थे तैलवाज का यू मुंबाग खिलाफ चापे मारी विवाग में कुछ फॉर्म खाजाने की जरूरत है इस बीच रक्षा का नेत्रियत्तु सागर राठी कर रहे हैं वहीं टीम के स्टैंडिन कप्तान वाकरी गेम के एक हाइफाइब लेने में सफल रहे थे यू मुंबा ने सुमवार को सीजन नाइन की अपनी पहली जीत दर्च करके अच्छी वापसी की थी टीम ने एक मजबूत यू पी ओधा लाइनप को हडाया उन्होंने मैच में एक रक्सांदार अच्छात्मक परदर्शन भी किया कफ्तार सुरिंदर सिंग के साथ डिफेंडर रिंकु करन मिगार और हेरदवार की सफसर को बुनाया और यू पी यो था खिला तीस ताइस से यहाँ पे तो दोस्तों अगर आपको भी देखना यू मुंबाव से तमिल था लिवाज का पूरा मैस 14 अक्टूबर को आप सारे साथ बजे से स्री कांतरावा इंडोर स्टेडियम बेंगलरू में ये लाइव स्ट्रिंग आप डिजनी प्लस हॉट स्टार के देख सकते हो प्लस का प्रसारा ने तोर्स पे भी हाँ पर होता है वहीं ये स्टार स्पोर्स वन और स्टार स्पोर्स चूर पर आप कवरटी के सबी मैस लाइख सकते हो तो चलिए दोस्तों मिलते हैं तरही एक और नई वीडियो में तब तक लिए मैं चलता हूँ आपका दोस्त धन्यवाद